अगन बाड़ी सेवी काउं सहाई काउं तथा मिनी बहनों का आज इस वीडियो में स्वागत है तो बहनों वीडियो को पूरा देखी गा क्योंकि कुछ मान देखी खावरे नहीं है कुछ आपके हलताल से रिलेटर खावरे हैं के अंदर सरकार ने आपकी कितनी मागों को पूर कर लिया है जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया है कि एक अपरेल से सुपरवाइजर लोग जो भी है या सीडी पी यो बीटी ओधिकारी है वो अपने अपने डीटी पे वापस लौट आए हैं अगर कोई करकरता टर्मिनेट हो जाएगी तो उसके घर का खर्चा कैसे चले हैं तो चुटिया बिकार हैं मतलब एक पकार से मर्लबा निशीत कालिन आवकास पर हैं आगनबारी बहने तो माग के इससे रिलेटेड चीज ये है कि मैं आपको पहले बताए कि राज सरकार के दोरा आपकी मागे जितनी थी जितना उन से हो पाया वो तो उन्होंने मागी है केंदर सरकार के दोरा जो चीजे हैं उसको हमें यहां देखेंगे कि हमारी मुक्ता माग ये थी कि हमें सरकारी नौकरी का दर्जा दिया जाये जो कि केंदर सरकार का दिल्ला करना है तो उनके द्वारा अभी तक तो डर्जा नहीं दिया गया है स्कारी कर्मचारी का लेकिन उन्हों ने ये कहा है कि हम मान दे को मुख्यता जरूर बढ़ाएंगे और 26,000 की मागो को लेकर आगनवारी बहने गई थी तो उनके द्वारा यहाँ स्वासन दिया गया है कि 15 से 25 अपरेल के बीच में आपका जो मान दे आएगा उसमें पता चलेगा कि आपका कितना मान दे बढ़ाया गया है तो इसलिए दिल्ली में जो भी रैली थी वो बहुत ही जोरदार तरीके से हुई भी थी और करनी भी चाहिए थी ताकि किन्त सरकार पर अपना दबाव को बना सके रही बात हरताल की तो यह हरताल संयुक्त मोर्चे की थी जिसमें संयुक्त मोर्चे निरना के अनुसर हरताल वापस ले ली गई है तो बहनों दूसरी ख़बर भी है जो कि परवेचक के द्वारा भेजिवए है ह्र किसी के लिए है कि पोशल ट्रैकर में आगन बाड़ी opening करना जरूरी है बेहनों आप आगनबारी को opening करिए पोसा tracker में भी बहुत से लोगों का क्या है कि सिर्क उनको ऐसा लगता है कि संपर्क app ही एक ऐसा app है जिसके हम entry कर देंगे काम हमारा हो जाएगा तो संपर्क app के अलामा आपको पोसा tracker में भी आगनबारी ऑपनिंग की entry करनी है साथ ही साथ गरहभ हेट के currently बहुत कम है बहुत सी जगाँ पे लोग आप मैं से बहुत से लोग home visit ये गरहब entry गरहभ हीट के entry नहीं कर रहे हैं उसको आप लोग फूरा कीजिए जिन लोगों इसे पोसा ट्रैकर में भी रहता है तो जिन्हों ने नहीं है इंट्री किरें यहां पे बहद देखी अगर आप देखेंगे कि कुल आवेदन यहां पर लिखा है कुल आवेदन 147 फूर फिकरिति आवेदन जीरू तो यह मैं आपको बहन क्यूं दिखा रहा हूं इसका मैं मतलब बता देता हूं बहुत से लोगों की ये शिकायत है कि लाडली बहना योजना का जो फॉर्म है वो फॉर्म भरा दिया जा रहा है लेकिन उसका बेनिफिट कम मिलेगा कब उसको अपलाई किया जाएगा जैसे कि मैंने बोला था कि 10 माई से या 10 जून से हर आपके खाते में एक हजार रुपए आने लगेंगे तो सबसे पहले तो मैं यही बता दू कि अभी सिर्फ आवेदनों को दर्ज किया जा रहा है आपके द्वारा जो ऑनलाइन सौम लाडली बहना योजना के भराए जा रहे हैं वो सिर्फ दर्ज होते हैं और डर्ज होने के बाद जब वो स्कृति के लिए स्कृति हो जाएंगे आपके जो आवेदन आपके द्वारा दर्ज है वो जब स्कृति हो जाएगी तो उसके बाद अगले आने यह दस तारीक को आपके खाते में एक हजार रुपाये लाड़ली बहना योजना का जाएगा तो अभी सिर्फ आपके आवेदन भरे जा रहे हैं, उनको दर्ज किया जा रहा है, तब आप आवेदन को दर्ज कराइए, फिर उसमें भी जाच होती है, उसमें भी छटनी होती है, उसमें भी देखा जाता कि कितने आवेदन फॉर्म योग्य हैं, कितने आवेदन फॉर्म यो बेहनों ये भीड आप देख सकते हैं या पूरी की पूरी भीड जो है मजदूर संग और आगनबाडी बेहनों की दिल्ली में होने वाला जो हरताल थी कल उनके द्वारा बहुत ही अच्छी हजारों की संख्या में बहने गई थी और बहुत ही बहतरी नांदोलान और हरताल किय रही हैं तो उनके दोरा 15-25 अपरेल बोला गया है मांदे को बढ़ाने की डेट को तो अब देखते हैं कि 15-25 अपरेल के बीच में कितना उनके दोरा मांदे बढ़ा जाता है तो आगे हम वीडियो बेहनों देखें कि उसकी वीडियो को जादए जादा अप लोग लाइक और शेयर कीजिए चैनल को सबस्क्राइब करें भेनों धन्यवाद इल सेंटें क對不對 ऐसी पाया शुख चैनल को सबस्क्राइब साथ क्वाद. झाल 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 झाल